हेलो स्टूडेंट, तो अब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट टाइप इंटीग्रेशन की, जो है ट्रिग्नोमेट्री टाइप्स फंक्शन के इंटीग्रेशन की टाइप। तो इसमें इंटीग्रेशन के अंदर ट्रिग्नोमेट्री को इंक्लूड करके काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ट्राई कर रहा हूँ कि जितने भी क्वेश्चंस बना सकते हैं उन सबको हम लोग टाइप्स में डिवाइड कर देते हैं, अलग-अलग टाइप में। तो क्या होगा, अलग-अलग टाइप को हम सेपरेट पढ़ेंगे तो हम जेई में कोई क्वेश्चन आएगा तो उसको देख के पता लगा सकते हैं कि भाई ये इस टाइप का है, इसको इस मेथड से सॉल्व करना है, है ना। क्योंकि हम लोगों के पास डिफरेंशिएशन की तरह इंटीग्रेशन में कोई एक मेथड सभी क्वेश्चन में अप्लाई हो जाए ऐसा नहीं है, अलग-अलग क्वेश्चन के लिए अलग-अलग मेथड अप्लाई होता है। इसलिए मैंने यहाँ पे इंटीग्रेशन को टाइप्स में डिवाइड किया है। तो देखो, सबसे पहली टाइप हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, अगर ऐसा कुछ दिया हुआ है डिनोमिनेटर में, न्यूमरेटर में कुछ भी नहीं है, a plus b sine x, या फिर हो सकता है साइन की जगह cos, a plus b cos x, या फिर अगर दोनों हो लीनियर इक्वेशन में, तो इस केस में हम लोग यूज करते हैं फॉर्मूला। देन यूज फॉर्मूला। अगर इस तरह के इंटीग्रेशन दिख जाए तो ये फॉर्मूला या फिर ये सब्सटीट्यूशन यूज करना सही रहता है इसको सॉल्व करने में। कौन सा, जो टेन एक्स बाई टू के फॉर्म में होता है, साइन एक्स का भी और कॉस एक्स का भी। तो यहाँ पे इस तरह के क्वेश्चन के अंदर हम साइन एक्स को टेन एक्स बाई टू के फॉर्म में लिख देते हैं, और वो क्या लिख सकते हैं, two tan x by two divide by one plus tan square x by two. Similarly we can apply cos x is equal to, ये वो वाला सब्सटीट्यूशन नहीं है कि इसको सब्सटीट्यूट टी मान के फिर डिफरेंशिएशन कर दो, नहीं, इसको इंटीग्रेशन करने से पहले ट्रिग्नोमेट्रिकली थोड़ा सा हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो cos x is equal to क्या होता है, टेन एक्स बाई टू के फॉर्म में, तो one minus tan square x by two divide by one plus tan square x by two. Clear. ऐसा सब कुछ हो जाने के बाद फिर हम लोग टेन एक्स बाई टू को टी मान लेते हैं, देन पुट या substitute tan x by two is equal to t. फिर ऑटोमेटिकली जो ये डिनोमिनेटर के अंदर बन रहा है one plus tan square, one plus tan square, ये न्यूमरेटर में चला जाएगा ऊपर, और जो है हमारे पास टेन एक्स बाई टू का differentiation sec square x by two available हो जाएगा। अब जो मैंने बातें करी उससे रिलेटेड हम लोग एग्जाम्पल सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों के पास क्वेश्चन अवेलेबल है d x upon five plus four cos x. तो अकॉर्डिंग टू टाइप वन डिनोमिनेटर में लीनियर फंक्शन है ट्रिग्नोमेट्री का, सिंगल साइन सिंगल कोस या साइन और कोस दोनों हो, तो हम लोग सबसे पहले फॉर्मूला अप्लाई करेंगे यहाँ पे कॉस एक्स का, ठीक है। तो हम इस इंटीग्रेशन को किसमें चेंज कर देंगे, d x upon five plus four, फिर क्या कर देंगे one minus tan square x by two Divide by one plus tan square x by two. अब यहाँ पे क्या करो, एलसीएम ले लो, तो एलसीएम लेंगे तो ये one plus tan square x by two ऊपर जाके क्या बन जाएगा, sec square x by two, और नीचे की तरफ क्या हो जाएगा, five plus five tan square x by two plus four minus four tan square x by two. अब तुम यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि ये इंटीग्रेशन क्या बन गया है, sec square x by two d x तो है ही सही सभी के साथ है यहाँ पे, है ना, divide by five plus four तो हो जाएगा नाइन और फाइव माइनस फोर हो जाएगा वन। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं इसको, tan square x by two plus nine. अब इस क्वेश्चन में सब्सटीट्यूट करने का वक्त आ गया। टेन एक्स बाई टू को क्या मान लो, t, tan x by two को मान लिया जाएगा टी। अब इसका डिफ्रेंशिएशन कर दो, तो टेन का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर, तो हम लिख सकते हैं sec square x by two into one upon two d x. अब ये वन अपॉन टू की जगह वो टू उधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा टू डी टी। तो पूरा का पूरा हमारा क्वेश्चन चेंज हो जाएगा, two d t divide by t square plus three का स्क्वायर। और यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो हम लोगों ने बिल्कुल सही किया ना, वो हम लोगों को एक बार क्या कर लेना चाहिए, चेक कर लेना चाहिए। यहाँ पे क्या था five tan x by two, यहाँ पे माइनस फोर, बिल्कुल सही है। तो ये फॉर्मूला के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, two by three tan inverse x, नहीं एक्स की जगह यहाँ पे क्या लिखा हुआ है टी, तो फॉर्मूला हो जाएगा t upon three, t upon three. Okay, तो टी की वैल्यू दोबारा लास्ट में सब्सटीट्यूट कर दो, तो ये हो जाएगा two upon three tan inverse t किसको माना था, टेन एक्स बाई टू को, है ना, और डिवाइड में क्या हो जाएगा थ्री। अब इस tan inverse tan x by two को एक्स बाई टू मत लिख देना, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड में थ्री भी हमारे पास यहाँ पे है, है ना। नेक्स्ट इसी टाइप का एक और एग्जांपल करते हैं। हम हर टाइप के ट्रिग्नोमेट्री इंटीग्रेशन के एक दो एक दो एग्जांपल करेंगे, ताकि इस तरह का कोई क्वेश्चन देखने को मिले तुम्हें तो आइडिया लग जाए करना कैसे है, है ना। तो यहाँ पे हम लोगों को बताया हुआ है ए की वैल्यू जीरो से जीरो, नहीं नहीं जीरो से जीरो तो नहीं होनी चाहिए, जीरो से वन दी हुई होनी चाहिए ये। ए की वैल्यू क्या है, जीरो से वन के बीच में। Then find the value of d x upon one minus two a cos x plus a square. तो देखो यहाँ पे भी लीनियर फंक्शन है कॉस एक्स में, तो कॉस एक्स का फॉर्मूला अप्लाई कर देना है। Cos x is equal to क्या लिख देना है, जो अभी अभी मैंने बताया, one minus tan square x by two divide by one plus tan square x by two. ये यहाँ पे हम लोग क्या कर लेंगे, यूज़ कर लेंगे फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूले को यूज़ करने पे ये क्या हो जाएगा, हमने एलसीएम भी ले लिया, तो एलसीएम लेने के बाद ऊपर one plus tan square x by two आएगा, जिसको हम लिख सकते हैं sec square x by two d x divide by, यहाँ वाला जो है, अ, एलसीएम वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो वन के साथ मल्टीप्लाई होकर वो कितना देगा, one plus tan square x by two, और माइनस टू ए तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा। ओके, फिर प्लस ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर के साथ वन प्लस टेन स्क्वायर है मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा a square plus a square tan square x by two, है ना। ध्यान से देखो, हम लोगों ने कॉस एक्स को ये वैल्यू रखी और ये वैल्यू रखने के बाद डिनोमिनेटर में एलसीएम भी ले लिया है। ओके, अब हम लोग डिनोमिनेटर यहाँ पे थोड़ा बहुत सॉल्व करते हैं। ये क्या है, sec square x by two, इसको ऐसे ही रहने दिया जाए डी एक्स। अब डिवाइड में क्या क्या है, एक तो ये टेन स्क्वायर एक्स है और ये a square tan square x है। तो अगर हम टेन स्क्वायर एक्स यहाँ से कॉमन ले लें तो टेन स्क्वायर एक्स कॉमन लेने के बाद यहाँ पे हमारे पास देखो क्या क्या बचेगा। और एक और बात, यहाँ पे ये टू ए के साथ भी मल्टीप्लाई होना चाहिए था, क्या one minus tan square x by two, जो हम लिखना भूल गए, ठीक है। अब नीचे वाले स्टेप में जहाँ जहाँ भी tan square x by two है, tan square x by two वो कॉमन ले लो और जो टर्म बच रही है उसको लिख दो। तो क्या क्या बच जाएगा, one plus a square plus two a, और विदाउट टेन वाली टर्म क्या क्या है, एक तो ए स्क्वायर है और एक प्लस वन है और एक माइनस टू है। ओके, ये सब टर्म बच गई। अब ये सब टर्म बचने के बाद अब इसमें ये भी एक परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी एक परफेक्ट स्क्वायर है। इस परफेक्ट स्क्वायर को बनाने से पहले हम लोग क्या कर देते हैं, टेन एक्स बाई टू को टी मान लेते हैं, tan x by two is equal to t. तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, sec square x by two d x is equal to क्या लिखा जा सकता है, टू डी टी। ओके, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब पूरा का पूरा क्वेश्चन चेंज हो जाएगा टी में, तो ये क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन टू बाहर डी टी अंदर ही लिख देंगे, divide by tan square x, ये टेन स्क्वायर एक्स क्या हो गया, टी स्क्वायर। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं t into one plus a, t into one plus a का होल स्क्वायर, और टी का भी यहाँ पे स्क्वायर ये प्लस ए माइनस वन का होल स्क्वायर। अगला क्या बन जाएगा, ए माइनस वन का होल स्क्वायर, या उसको वन माइनस ए लिखेंगे क्योंकि ए की वैल्यू जीरो से वन के बीच में है। तो ये हो गया। तो यहाँ पे भी हम लोग अब फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं टेन इनवर्स वाला। तो ये क्या हो जाएगा, टू तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा, और फॉर्मूला क्या होता है किसके लिए हम लिखेंगे tan inverse x square upon a square के लिए, वन अप, वन अपॉन है x, tan inverse x upon है, तो वन अपॉन ए के अकॉर्डिंग होना चाहिए वन माइनस है, और टी के साथ कॉफिशिएंट क्या रहेगा यहाँ वन प्लस है, तो वो दोनों के दोनों आएंगे। और फिर टेन इनवर्स पूरा का पूरा एक्स, एक्स का काम यहाँ पे कौन कर रहा है, t into one plus a काम कर रहा है, तो ये t into one plus a as it is, और डिवाइड में क्या रह जाएगा वन माइनस ए। ओके, अब यहाँ पे जो है टी की वैल्यू रख दो, और ये क्या हो जाएगा one minus a one plus a is equal to one minus a square. तो फाइनल आंसर हो जाएगा हमारा two upon one minus a square tan inverse के अंदर t into one plus a, और टी की वैल्यू क्या है tan x by two, tan x by two, और साथ में है a plus one upon one minus a. One minus a हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हम लोगों को ऐसा दिया हुआ है।
कि ए की वैल्यू जीरो से वन के बीच में है, प्लस सी। ओके, तो ये हो गया हमारा टाइप वन। इसी के अंदर एक और हम लोगों के पास यहाँ पे क्वेश्चन अवेलेबल है, उसमें भी हम लोग वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे जो अभी तक हम लोग अप्लाई करते हैं, क्या साइन का फॉर्मूला और कॉस का फॉर्मूला, और फिर हम लोग अप्लाई कर देंगे। देखो इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा अलग तरीके से करता हूँ। फॉर्मूला याद है हमें, साइन एक्स को हम क्या लिखने वाले हैं, two tan x by two upon one plus tan square x by two. Cos x को भी हम लोग क्या लिखने वाले हैं, one minus tan square x by two upon one plus tan square x by two, ऐसा लिख देंगे हम। और फिर उसके बाद क्या नेक्स्ट स्टेप हमारी क्या रहती है, हम लोग टेन एक्स बाई टू को क्या मान लेते हैं, टी मान लेते हैं। उसके बाद डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, sec square x d x is equal to two d t, है ना। ये टू एक्चुअली नीचे था, यहाँ से उधर हम लोगों ने मल्टीप्लाई कर दिया है, तो ये पूरा का पूरा टी में चेंज होके कैसा लगेगा, देखो one plus t square LCM वाला ऊपर चला जाएगा जो डिवाइड में है ना, अपॉन वन के साथ भी क्या मल्टीप्लाई हो जाएगा, वन प्लस टी स्क्वायर, तो ये one plus t square okay plus two into two tan x by two, मतलब ये two t plus cos x, cos x का फॉर्मूला क्या था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हो जाएगा, one minus t square. Okay, अब डिनोमिनेटर में जो सॉल्व हो सकता है वो वो हम लोग सॉल्व कर देते हैं। ओके, ऊपर वन प्लस टी स्क्वायर नहीं आएगा, सॉरी ऊपर कुछ भी नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि ऊपर आएगा तो actually one plus t square, अगर हम टेन को सेक में चेंज नहीं करेंगे तो, बट हम ये पूरा का पूरा टी टी में चेंज कर देंगे तो ऊपर सिर्फ सिंपली क्या आएगा, टू। अब देखो टी स्क्वायर की जो नीचे जो वैल्यू है वो तो आपस में कट हो रही है, तो टी तो यहाँ पे बच ही नहीं रहा, तो बच क्या रहा है भाई, वन प्लस फोर टी यहाँ पे बच रहा है। तो हम लोग क्या लिख देंगे, two d t upon one plus four t. कितना इजीली ये सॉल्व हो गया ना। तो इज इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, two upon four log mod four t plus one. ये फोर क्यों डिवाइड किया है, क्योंकि टी का मल्टीपल फोर है, प्लस सी। तो फाइनल आंसर हो जाएगा one upon two log mod four t, t का मतलब tan x by two plus one. अगर हमें पता है ना क्वेश्चन देखते ही कि हमें फर्स्ट स्टेप कहाँ से स्टार्ट करना है, तो क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ईजी हो जाता है, है ना। अब देखो इसके बाद वाली टाइप, टाइप टू, अगर किसी क्वेश्चन के अंदर इस तरह की कोई टर्म अवेलेबल है, ये जेई में मतलब है ना काफ़ी बार पूछा हुआ है, जेई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, a sine x plus b cos x, ये की यही टाइप हम लोगों के पहले वाले में भी थी। देखो टाइप वन दिखाता हूँ मैं तुम्हें दोबारा से। टाइप वन के अंदर देखो ये थर्ड वाला जो है ये वही है, मतलब हम साइन एक्स का फॉर्मूला और कॉस एक्स का formula tan x by two के फॉर्म में लिख के सॉल्व कर सकते हैं। बट कभी-कभी क्या होता है किसी और मेथड से सॉल्व करके आंसर लिखा होता है, तो हमें सभी मेथड से गो थ्रू हो जाना चाहिए एक बार। तो देखो इस तरह के क्वेश्चन के अंदर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ये हम लोगों को समझना है। तो ये जो है ना a sine x plus b cos x, ये जब से हमने देखा है तब से ही इसको आगे सॉल्व करने की पहली स्टेप होती है under root a square plus b square से डिवाइड कर देना। तो जो स्टेप वन रहेगी हम लोगों की मेथड की, step one divide and multiply in denominator, denominator में मल्टीप्लाई डिवाइड करना है by under root A square plus B square. फिर सेकंड स्टेप क्या रहेगी, फिर फॉर्मूला बनाना है, मेक फॉर्मूला फॉर, फॉर्मूला किसका बनाना है हम लोगों को, या तो साइन एक्स प्लस अल्फा का बना लो या फिर क्या बना दो, कॉस एक्स प्लस अल्फा की फॉर्म बना दो। अब ये क्या करना है, कैसे करना है, एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो यहाँ पे हम लोगों के पास क्या अवेलेबल है, d x upon sine x minus cos x. अगर हम इसको टाइप टू से कंपेयर करें तो ए की वैल्यू भी वन है और बी की वैल्यू भी वन है, ए इज इक्वल टू वन है और b is equal to one है। अगर हम under root A square plus B square calculate करते हैं तो वो कितना आता है, अंडर रूट टू। तो इसका मतलब हम लोगों को डिनोमिनेटर में अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड दोनों करना है। तो देखो ये क्या हो जाएगा, d x upon under root two है ना, तो one upon root two sine x minus one upon root two cos x, और इसको रूट टू को यहाँ बाहर भी लिख दो। ये हम लोगों ने कर दिया अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। अब यहाँ पे हमारी चॉइस है, अगर मैं वन अपॉन रूट टू को कॉस पहले साइन के साथ जो है उसको मैं कॉस पाई बाय फोर और कॉस वाले के साथ जो वन अपॉन रूट टू उसको साइन लिखता हूँ, तो ये sine cos plus cos sine का फॉर्मूला बन जाएगा, मतलब साइन अल्फा प्लस बीटा का। अगर मैं इसको साइन अल्फा मानता हूँ और इसको मैं कॉस अल्फा मानता हूँ, अल्फा बराबर पाई बाय फोर, तो इसको देखो मैं कैसे लिख सकता हूँ, डी एक्स डिवाइड बाय, ये नेगेटिव में फॉर्मूला है तो यहाँ पे इसको हम लोग प्लस वाले में चेंज कर सकते हैं, मतलब हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, देखो sine x into sine pi by four minus cos x into cos pi by four. वैसे फॉर्मूला क्या होता है, cos A cos B minus sine A sine B, cos A plus B का फॉर्मूला होता है, बट कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे फॉर्मूला हो क्या जाएगा, वैसे साइन और कॉस यहाँ पे थोड़ा सा क्या है माइनस का डिफरेंस है, और कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हम लोगों को sine x minus cos x यहाँ पे अवेलेबल था, बट कॉस है ना तो कॉस में तो का तो माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, तो इसलिए हम लोग इस फॉर्मूले को किसमें चेंज कर सकते हैं, कॉस में चेंज कर सकते हैं। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं वन अपॉन रूट टू तो यहाँ पे है ही सही, वन अपॉन कॉस का फॉर्मूला बना देना है, तो ये कॉस में किसका फॉर्मूला बन जाएगा, pi by four plus x का, माइनस है इसलिए क्या फॉर्मूला बन जाएगा, प्लस वाला। ओके, इतने से में कोई दिक्कत नहीं है। देखो वापस से देखो, हम लोगों को एक फॉर्मूला पता है कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला। तो कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला अगर हम देखें तो ये क्या होता है, cos A cos B plus है ना, माइनस है तो, और यहाँ प्लस है तो ये क्या होता है, cos A cos B minus sine A sine B. अब क्योंकि यहाँ पे माइनस का डिफरेंस है तो यहाँ पे भी माइनस आना चाहिए, तो चलो लगा देते हैं, यहाँ पे एक माइनस लगा देते हैं। ओके, कॉस का फॉर्मूला बना रहे हैं इसलिए। अब देखो इसको क्या लिख सकते हैं, minus one upon under root two, और ये हो जाएगा ऊपर जाके sec x plus pi by four.
अब सेक एक्स का इंटीग्रेशन का बस फॉर्मूला याद होना चाहिए। अगर सेक एक्स का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला याद है तो हो जाएगा बात। देखो सेक एक्स का क्या होता है, एक तो होता है, देखो यहाँ पर साइड में फॉर्मूला लिख देता हूँ मैं, वैसे याद होना चाहिए तुम लोगों को। सेक एक्स डी एक्स क्या क्या होता है, L N sec x plus tan x, पर हम, हम यहाँ पे ये वाला यूज़ नहीं करेंगे। अगर ऑप्शन में ये वाला फॉर्मूला यूज़ करके आंसर दिया हुआ है तो ये यूज़ कर सकते हो, या फिर हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे L N tan x by two plus pi by four, ये भी तो एक फॉर्मूला होता है, pi by four plus x by two भी एक फॉर्मूला होता है। तो ये वाला हम यहाँ पे अप्लाई करने जा रहे हैं, तो ये कितना हो जाएगा minus one upon root two, तो वैसे का वैसा ही रहेगा। ओके, और सेक का हम लोग ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, लॉग टेन, लॉग के अंदर मॉड फिर टेन, टेन के अंदर हम लोग क्या लिख देंगे pi by four plus x by two, x by two मतलब ये पूरा एक्स है, इसका बाई टू का मतलब क्या होगा x by two plus pi by eight. Okay, अब इसको सॉल्व कर लो, यहाँ पे क्या लिख दो प्लस सी, तो ये आंसर हो जाएगा हमारा minus one upon under root two log mod tan three pi by eight plus x by two plus c. तो इसका आंसर थोड़ा सा अलग दिख सकता था हम लोगों को अगर हम यहाँ पे कॉस के फॉर्मूले की जगह क्या बनाते, साइन का फॉर्मूला। उसके लिए हम लोग इसको क्या लिख देते, कॉस पाई बाय फोर, और यहाँ पे क्या लिख देते, साइन पाई बाय फोर। तो ये सिंपली किसका फॉर्मूला बन जाता, sine x minus pi by four का, और sine x minus pi by four से ये ऊपर जाके क्या हो जाता, कॉस एक्स, और कॉस एक्स का तो हमें इंटीग्रेशन पता ही है, log tan x by two होता है, तब भी आंसर हम लोगों का ये आ जाता डायरेक्ट, है ना। तो देखो जो हम लोगों ने टाइप देखी, तो हम साइन में बनाए फॉर्मूला या कॉस में बनाए, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों से आंसर आ जाता है। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे one upon cos x plus root three sine x है, तो ए की वैल्यू अगर हम देखें तो वन है और बी की वैल्यू देखें तो वो अंडर रूट थ्री है, अंडर रूट थ्री। तो A square plus B square कितना होगा अगर हम जानना चाहते हैं, under root A square plus B square की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन प्लस थ्री मतलब अंडर रूट फोर मतलब टू। तो टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करना है इस क्वेश्चन के अंदर हमें, ये भी जेई में आया हुआ है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखो प्लस वाला है यहाँ पे, तो ये टू एक तो बाहर रहेगा और एक अंदर चला जाएगा, one by two cos x plus under root three by two sine x. ठीक है, अब हम लोग एक बार किसका फॉर्मूला बना चुके हैं, कॉस का। अब इस बार हम किसका बना देते हैं, साइन में फॉर्मूला बना देते हैं। साइन में फॉर्मूला बनाने के लिए देखो ये वन अपॉन टू ऐसा का ऐसा ही बाहर, d x upon one by two क्या होता है, sine pi by six cos x plus under root three by two को हम क्या लिख सकते हैं, cos pi by six into sine x. अब तुम खुद देख लो न्यूमरेटर में किसका फॉर्मूला बन रहा है, तो ये कितना हो जाएगा one upon two d x divide by, हम इसको लिख सकते हैं sine x plus pi by six, ठीक है। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, साइन ऊपर जाके कोसेक हो जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं one upon two integration cosec x plus pi by six. अभी जो मैं बोल रहा था लास्ट क्वेश्चन में, वो यहाँ पे मैं अप्लाई करने वाला हूँ। हमें पता है कि कोसेक एक्स का इंटीग्रेशन होता है log tan x by two, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा वन अपॉइंट टू वैसा का वैसा ही। अब इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लग रहा है log mod tan x by two, मतलब कितना pi by twelve plus x by two, ये हम लोगों को ऑप्शन के अंदर दिखाई देगा, प्लस सी। ओके नेक्स्ट, अब नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन के अंदर हम लोगों को ट्रिग्नोमेट्री के अंदर क्या दिया हुआ हो सकता है। अभी हम लोगों ने जो देखा था उसमें यहाँ पे क्या था, a plus b sine x, अब साइन स्क्वायर एक्स है, a plus b cos x की जगह क्या है, a plus b cos x cos square x. यहाँ पे भी देखो साइन एक्स कॉस एक्स था, अब स्क्वायर है। तो अगर यहाँ पे डिनोमिनेटर के अंदर हम लोगों को सिंपल साइन एक्स और कॉस एक्स की जगह साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स दिया हुआ है, तो जो मेथड रहेगा इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का हम लोगों का मेथड रहेगा इन डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर के अंदर हम लोग क्या करेंगे, मल्टी ओ सॉरी डिवाइड करेंगे, divide by cos square x, denominator में भी और न्यूमरेटर के अंदर भी। ऊपर न्यूमरेटर में कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करेंगे, मतलब वहाँ क्या बना रहे हैं हम लोग, सेक स्क्वायर एक्स, और नीचे कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करके इसको क्या बना देंगे हम लोग, टेन। ओके, और यहाँ पे क्या बन जाएगा सेक, और सेक को हम दोबारा टेन में चेंज कर सकते हैं। ओके, तो ये हम लोगों का मेथड है। हम लोग क्या करते हैं देखो, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों के अंदर, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों के अंदर हम क्या करते हैं, divide by cos square x. अब देखो एक एग्जांपल देखते हैं हम इसका। हम लोगों के पास यही एग्जांपल है पिछले वाले टाइप का है ना, पर इसको पिछले वाले टाइप जैसा भी बनाना पड़ेगा पहले। तो सबसे पहले साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला लगा दो, तो ये इंटीग्रेशन थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। साइन एक्स न्यूमरेटर वाला वैसे का वैसे ही रहेगा, और साइन थ्री एक्स का क्या फॉर्मूला होता है, three sine x minus four sine cube x, okay d x. अब एक साइन से एक साइन कट जाएगा, तो इंटीग्रेशन एक्चुअली क्या बचेगा, d x upon three minus four sine square x. अब देखो हम लोग क्या करेंगे, नीचे से कॉस स्क्वायर एक्स या फिर दोनों, दो वही बात है, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों में किसका डिवाइड कर दो, कॉस स्क्वायर एक्स का। तो न्यूमरेटर में कॉस स्क्वायर एक्स का डिवाइड कर रहे हैं, मतलब क्या कर रहे हैं, सेक स्क्वायर एक्स लिख रहे हैं एक्चुअली। और जो डिनोमिनेटर में हम कॉस से डिवाइड कर रहे हैं तो वो कितना आएगा, three upon cos square x, मतलब थ्री।
sec square x minus four sine square x upon cos square x, तो वो क्या हो जाएगा four tan square x. Okay, अब इसको थोड़ा सा चेंज कर लो, sec square x d x divide by ये जो सेक एक्स है, सेक स्क्वायर एक्स है, इसको हम क्या लिख सकते हैं one plus tan square x, तो ये क्या हो जाएगा three plus three tan square x minus four tan square x. तो ये इंटीग्रेशन हम लोगों का सिंपल ही हो जाएगा, sec square x d x upon ये दोनों मिलके हो जाएंगे ten three minus tan square x, ये क्या हो जाएगा three minus tan square x. अब यहाँ से तुम लोगों का दिमाग अपने आप काम करना चाहिए कि टेन एक्स को हम लोगों को क्या मान लेना चाहिए टी, तो उसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा sec square x d x is equal to d t. तो ये पूरी की पूरी टर्म किस में चेंज हो जाएगी डी टी में, तो हम इसको लिख सकते हैं डी टी अपॉन थ्री, मतलब थ्री मतलब किसका स्क्वायर अंडर रूट थ्री का स्क्वायर माइनस टी स्क्वायर, ऐसा लिख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कर दो जो हम पढ़ते आए हैं, one upon two a, one upon two root three log mod, अब क्या हो जाएगा a plus x upon a minus x वाला फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो ए प्लस एक्स मतलब under root three plus t divide by under root three minus t, t की वैल्यू रख दो जो मानिए, तो ये आंसर आ जाएगा हमारा one upon two under root three log mod t कितना है टेन एक्स, तो ये हो जाएगा under root three plus tan x divide by under root three minus tan x plus c answer. ठीक है, तो अगर न्यूमरेटर में sine square x cos square x जैसा हो या फिर two sine x plus three cos x का होल स्क्वायर हो, तो इसमें भी हम लोग वही अप्लाई करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये जो हम लोगों के पास डिनोमिनेटर है, इस डिनोमिनेटर में से हम लोग कॉस एक्स कॉमन ले लेंगे। यहाँ से हम क्या कॉमन ले रहे हैं कॉमन कॉस एक्स, तो स्क्वायर की वजह से वो कॉस स्क्वायर एक्स बनेगा और कॉस स्क्वायर एक्स ऊपर जाके क्या हो जाएगा sec square x d x. ये तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन हो जाएगा फिर, कैसे, ये तो हो जाएगा two tan x plus one का होल स्क्वायर। अब जो डिनोमिनेटर में है उसको टी मान लो, उसको क्या मान लो t, let two tan x plus three, यहाँ पे क्या था three is equal to t. अब इसका डिफ्रेंशिएशन कर लो, तो इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो क्या आएगा two sec square x d x is equal to d t, तो वो टू इधर डिवाइड हो जाएगा, है ना। तो ये इंटीग्रेशन किस में चेंज हो गया one upon two d t upon.
two t plus three का होल स्क्वायर। अब वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन अपॉन एक्स, तो माइनस वन अपॉन एक्स के अकॉर्डिंग ये कितना हो जाएगा, वन अपॉन टू तो पहले ही है, टी के साथ टू मल्टीप्लाई है इसलिए एक और टू डिवाइड होगा, और ये क्या हो जाएगा minus one upon two t plus three. तो ये आंसर हो गया हमारा वन अपॉन फोर माइनस का, और ब्रैकेट में क्या हो जाएगा two tan x plus three plus c. ये आंसर है इसका क्वेश्चन का, है ना। तो टू को भूल मत जाना, टू को हम लोगों को ध्यान रखना है, ओके। अब इसी के जैसा एक और, और क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं। देखें हम लोग sine two x upon sine की पावर फोर एक्स प्लस कॉस की पावर कितनी, फोर एक्स। अब ये क्वेश्चन हम लोगों को सॉल्व करना है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखो क्या किया जाए। यहाँ पे साइन टू एक्स है, अब sine two x actually sine square x का डिफ्रेंशिएशन होता है, या फिर किसका डिफ्रेंशिएशन होता है, कॉस स्क्वायर एक्स का। तो हम तो क्या करते हैं यहाँ पे इधर से कॉमन ले लेते हैं, कॉमन कॉस की पावर फोर एक्स ही कॉमन ले ली जाए, तो I is equal to देखो क्या हो जाएगा, ऊपर सबसे पहले न्यूमरेटर में क्या होगा, देखो साइन एक्स अपॉन कॉस की पावर फोर एक्स हम लोगों ने कॉमन लिए। अगर हम कॉस की पावर फोर एक्स कॉमन लेते भी हैं तो ऊपर साइन, साइन एक्स नहीं, एक्चुअली साइन टू एक्स था ऊपर, है ना, और साइन टू एक्स को हम थोड़ा सा एक्सप्लोर करके लिख देते हैं फॉर्मूले से। क्या लिख सकते हैं उसको, two sine x cos x, divide किससे किया जा रहा है, कॉस की पावर फोर एक्स से, तो ये क्या हो जाएगा कॉस एक्स एक और कॉस एक्स एक और, और एक हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, हो गए चार कॉस एक्स। और नीचे की तरफ डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, साइन की पावर फोर एक्स अपॉन कॉस की पावर फोर एक्स, मतलब टेन की पावर फोर एक्स नीचे बनेगा, प्लस वन डी एक्स। अब देखो एक कोस से एक कोस को उड़ा दो, ये दोनों मिलके क्या बन जाएंगे टेन, और ये कोस ऊपर जाके क्या बन जाएगा सेक। तो ये इंटीग्रेशन कुछ ऐसा दिखाई देगा, two tan x into sec square x d x divide by, नीचे की तरफ क्या लिखा हुआ है टेन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर प्लस सी। अब देखो ये तो कुछ टाइप है ही नहीं है, तो बहुत सिंपल कैटेगरी है, यहाँ पे ऐसे ही मिक्स हो गया क्वेश्चन। तो ये टेन स्क्वायर एक्स का डिफरेंशिएशन है, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या कर लेना चाहिए, अब टेन स्क्वायर एक्स को क्या मान लेना चाहिए हम लोगों को यहाँ पे टी, तो ये क्या हो जाएगा टू टेन एक्स, और टेन का करेंगे तो कितना हो जाएगा sec square x d x is equal to d t. अब ये सब फॉर्म में चेंज कर दो इंटीग्रेशन में, तो ये क्या हो जाएगा d t upon t square plus one. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा one upon one tan inverse t, और टी की वैल्यू क्या है वो रख दो, तो ये हो जाएगा tan inverse tan square x, tan square x plus c, है ना। सिंपल सा क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है।